हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आप लोगों को पता है कि जब भी लाइसेंस से रिलेटेड कोई भी अपडेट मेरे सामने आता है तो मैं आप लोगों से उस अपडेट को शेयर करता हूं और उसके बारे में मैं अपने चैनल पर एक वीडियो ज़रूर अपलोड कर दिया करता हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में भी मैं आप लोगों से एक अपडेट के बारे में शेयर करने वाला हूं जो कि अभी पिछले कुछ दिनों से देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों, अगर आप लोगों ने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इस तरह के नए नए अपडेट आप लोगों के लिए लेकर के आते रहता हूं। तो चलिए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को पता है कि जितने भी पुराना लाइसेंस और नए वीज़े वाले हैं, जब वो अपना अपॉइंटमेंट बुक करके किसी भी muroor का और अपॉइंटमेंट वाले दिन muroor जब जाते हैं तो वहां जाने से पहले पहले जिन जिन डॉक्यूमेंट्स को वो अपने पास में रेडी करते हैं, तैयार करते हैं muroor लेके जाने के लिए, उन सारे डॉक्यूमेंट्स में दोस्तों एक होता है मेडिकल रिपोर्ट पेपर, इसी तरह से अपॉइंटमेंट लेटर और इसी तरह से उनका जो पुराना लाइसेंस होता है उसकी कॉपी, और इसी तरह से उनका जो नया Iqama होता है उसकी कॉपी, और अगर एहतियात के तौर पर कोई अपना जो पेमेंट किया हुआ होता है renewal फीस का, उसकी स्लिप अगर ले लेता है तो बहुत अच्छी बात है। तो दोस्तों, यही सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जिनको वो अपने अपॉइंटमेंट वाले दिन muroor लेकर के जाता है। लेकिन दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से ये सुनने में आ रहा है कि muroor जाने के बाद में बहुत सारी जगहों पर वहां पर उनको एक फॉर्म दिया जाता है जिसको फिल करना पड़ता है। अब दोस्तों, आपको उस फॉर्म में लगाने के लिए एक पासपोर्ट साइज का फोटो भी लेकर के जाना पड़ेगा। उस फॉर्म को दोस्तों मैं आप लोगों को मोबाइल के स्क्रीन पर लगाकर दिखा दे रहा हूं। अगर ये फॉर्म आप लोगों को पहले ही कहीं से मिल जा रहा है, आप जिस जगह पर भी रहते हैं उसके आसपास कहीं पर भी किसी भी मकतब में अगर ये फॉर्म आपको मिल जा रहा है तो आप वहां से इस फॉर्म को ले लें। लेकर के आपको अगर अरबी आती है तो आप खुद फिल कर लें, और अगर नहीं आती है और कोई है ऐसा जो फिल कर सके तो आप उससे इस फॉर्म को फिल करा लें और एक पासपोर्ट साइज का फोटो लगा लें और लगाकर आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ में muroor ले करके जाएं। और अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं कि आप ये फॉर्म ले करके उसको फिल करा के अपने सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ ले करके जाएं, तो आपको muroor पे ये फॉर्म दिया जाएगा, आपको वहीं पर फिल करना पड़ेगा। अब अगर आपको अरबी आती है तब तो आप फिल कर देंगे, लेकिन अगर अरबी नहीं आती है तो आप वहीं पर किसी से भी फिल करा लीजिए। अगर ऐसा कोई वहां पर मिल जाता है जो उस फॉर्म को फ्री में फिल कर देता है फिर तो अच्छी बात है, वरना अगर कुछ पैसे लेकर अगर कोई फिल करता है तो भी आपको इस फॉर्म को वहां पर फिल कराना ही पड़ेगा। दोस्तों, मेरा ये वीडियो बनाने का जो मेन मकसद है दोस्तों, जो असल वजह है वो ये है कि जब भी आप अपॉइंटमेंट वाले दिन muroor जाएं तो आप अपने साथ में एक पासपोर्ट साइज फोटो ज़रूर लेकर के जाएं, वरना कहीं ऐसा ना हो कि आप अपॉइंटमेंट वाले दिन muroor जाएं और वहां पर आपको ये फॉर्म दिया जाए लेकिन आपके साथ में कोई भी पासपोर्ट साइज फोटो ही ना हो और आपको वापस आपके रूम आना पड़े। तो अगर आप पहले से इस फॉर्म को फिल कराकर अपॉइंटमेंट वाले दिन अपने सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ लेकर जा रहे हैं, फिर तो आप उसमें एक पासपोर्ट साइज फोटो लगा देंगे। लेकिन अगर ऐसा नहीं हो पाता है कि पहले से आप इस फॉर्म को फिल कराकर अपने साथ लेकर के जाएं, तो कम से कम कम से कम दोस्तों अपॉइंटमेंट वाले दिन muroor जाते टाइम आप अपने साथ में पासपोर्ट साइज फोटो ज़रूर लेकर के जाएं। और दोस्तों, मैं अपने अगले वीडियो में आप लोगों को इस फॉर्म को फिल करके भी बता दूंगा कि आप इस फॉर्म को किस तरह से फिल करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा, अगर आप लोगों को मेरी बातें समझ में आई हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों, ताकि मैं जब भी अपना अगला वीडियो अपलोड करूं तो तुरंत आप लोगों तक पहुंच जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में।